साथवे चरन में एक जून को बिहार में मतदान है और बीजेपी की टेंशन बढ़ गई दरसल लोग सबस चुनाओ के आखरी चरन का मतदान है राजनिती हलचल काफी ज्यादा बढ़ गई है और जैसे जैसे हलचल तेज हो रही है ठीक वैसे वैसे बीजेपी की टेंशन भी बढ़ती जा रही है अब ऐसे में डैमज कंट्रोल से बचने के लिए बीजेपी ने बढ़ी रंडिती भी बनाई है अब बीजेपी की टेंशन क्यों बढ़ गई है और क्या कुछ रणिती बनाई गई है आईए हम आपको इस वीडियो में वस्तार से बताते हैं नमस्कार स्वागत है आपका Capital TV बिहार के स्पेशल सोथ चुनावी चौसर में और मैं हूँ आपके साथ आत्मचा दरसल बीजेपी सात्वे चौरण की वोटिंग में जीत के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ना चारी बिहार में जीत के लिए जातिय समिकर्णों पर फोकस कर रही है बीजेपी ऐसे में पाती ने पेम मोदी की चुनावी सभाव को अधिक तवज्जो दी जैसे जैसे लोग सबस चुनाव अपने अंतिम चरण में प्रवेश कर रहा है बीजेपी इसमें अपनी पूरी ताक जोगरी है बिहार में भगवा दल कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चारा पाती आखरी चरण में खास रणेती पर भी फोकस कर रही है बात अगर केवल बिहार की करें तो बिहार में बीजेपी को जाती असंतुलन का सामना करना पड़ रहा है जिससे की बीजेपी की चिंदा बढ़ गई है जाती असंतुलन के कारिन संभावी जटके को रोकने के लिए डैमज कंट्रोल मिशन पर हर संभाव पर्यास भी जारी है राज़ में अंतिम चरण में आठ संसद्य सीटों पर मद्दान होना है और 2019 में इंडिये ने या सभी आठ सीटे जीती थी जिसमें कि बीजेपी ने पांच और सयोगी दल जद्यू ने तीन सीटे जीती थी हलाकि 2020 के वधान सभाचुनाओ के दोरान राज़त के नितरत वाले महागटबंदन ने इस छेत्र में इंडिये से बहतर प्रदर्शिन किया था अब 2024 में राजनितिक सम्मेकरिन और जमीनी हलात में थोड़ा बहुत बदलाओ देखने को मल रहा है यहाँ जद्यू नेता और बिहार के सियम नतीश कुमार का मजबूत समर्थन अधार करने वाला कुस्वाहा समाज जो है अंडिये से दूर होते जा रहा है ऐसा लगता है कि समुदाय में बिजेपी के प्रतिय अविश्वास पैदा हो गया है पार्टी ने किसी भी कुस्वाहा उमदवार को मैदान में नहीं उतारा यह तब है जब रास्टी लोग मोर्चा के समुदायक नेता उपिंद कुस्वाहा कारा काट लोग सबजशेतर से अंडिये के उमदवार है दरसल अंडिये के सामने कुस्वाहा की समस्या की ज़र कारा काट है पुर्व बीजेपी नेता और भोजपूरी अभनेता पवन सिंग में इस सीट से नर्दली उमदवार की तौर पर नमांकन दाखिल किया वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने आखिरकार पवन सिंग को पार्टी से नस्काशित भी कर दिया हलाकि राजपुत समुदाय के मददाता उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लेकिन अब कुस्वाहा समुदाय के बीच यह धारना है कि उपेंद्र कुस्वाहा को हराने के लिए पवन सिंग चुनाओ लड़ रहे हैं और बाद में बीजेपी में जाकर वा शामिल भी हो जाएंगे ऐसे में कुस्वाहा की बदलती नस्ठा का असर आरा, बकसर, जहानाबाद और पार्टली पुत्र की आसपास के सीटों पर महसूस किया जा रहा है वही जहानाबाद में भुमिहार समुदाय के मतदाताओ का एक वर्ग जद्यू के सांसस चंदेश्वर चंद्रवंसी जो है उनसे नाखुस है भुमिहार समुदाय के लोग बसपा उमिद्वार अरुन कुमार या फिर निर्दली आशुतोस कुमार के साथ जाने की योजना बना रहे है वहीं दूसरी और पवन सिंग को पाटी से निकाल देने के बाद से राजपूस समाज में भी थोड़ी बहुत नाराजगी देखी जा रही है तो या तमाम घटना क्रम जो है बीते दनों में बिहार में घटिट हुए इससे कही न कहीं भाजपा के लिए जातीय समय करन असंतुलित सा हो गया है ऐसे में इन घटना क्रमों से होने वाले नुकसानों को कम करने के लिए भाजपा नेतरित्वा हरकत में आ गया है इसके सिर्ष नेता अब मगत छेतर पर ध्यान के इंद्रित कर रहे हैं इसे से बचनी के लिए पियम नरेंद्र मोधी ने सनिवार को पाटली पुत्र बक्तर और काराकाट में तीन रैलियों को सम्बोधित किया सुक्रवार को ग्रह मंत्र अमुष्या ने क्रमसोब भाजपा और जदियों मदवारों के लिए आरा और जहानबाद में दो रैलियों को सम्बोधित किया वही रविबार को भाजपा के रास्टी अध्यक जेपी नर्डा, काराकाट, आरा और नालंदा में तीन सार्विजनिक बैठिकों को सम्बोधित किये तो यह तमाम बड़े नेता जो है भाजपा के वह लगातार आकरी चेरन में बिहार का दौरा किये है और कही ना कहीं भाजपा को अब इस बात का डर सता रहा है कि जो जातिये असंतुलन हुआ है वह उनके लिए या फिर उनके पार्टी के लिए खत्रा साबित हो सकता है इसलिए इनके तरफ से आप भी डैमेज केंट्रोल की कोशिश की जा रही है तो ऐसे में अब देखना दल्चास्प होगा कि जब एक जून को वोट परते हैं तो किस के पक्ष में ज़्यादा वोट परते हैं लेकिन आपको क्या लगता है कि अब वाकई में अब आखरी च्वेरन में भाजपा डड़ी हुए कहीं ना कहीं उनके मन में भी शंका है कि इस बार उनको इन आठो सीटों पर उतनी आसानी सी जूइत नहीं मिलेगी जुतना कि पुछले चुनाओ यानि की 2019 में मला था आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर करें और आगे के दमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे कापटल टीवी बिहार धन्यवाद